तो मैं कोई भी इमेज इसके ऊपर अगर पेस्ट करता हूँ, इस तरीके से ड्रैग करके लाऊंगा और यहाँ पे रखूँगा, इस कैनवास में इसको फिट करूँगा तो यहाँ पे आपका चेंजेस हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसमें आप कोई भी इमेज रिप्लेस कर सकते हैं, इसको आप सेव करके रख सकते हैं बाद में भी यूज करने के लिए। और आप इस तरह से बहुत सारे इमेजेस आप इस पर लगाकर और देख सकते हैं। इस तरह से आप इसका एक्शन भी डाउनलोड कर सकते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. और अभी हम बात करने वाले हैं इस तरह के कार्टून इफेक्ट को क्रिएट करना। जैसे कि मेरे पास ये कार्टून इफेक्ट में कार्ड डिजाइन हुआ है और ये मैंने ही किया है, बट इसको आज हम क्रिएट करना सीखेंगे इस तरीके से कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए फटाफट से जानते हैं। इसके लिए हम चलते हैं, एक फ़ोटो ओपन करना पड़ेगा हमें। इस तरीके से देखिए अपन क्रिएट कर सकते हैं चाहें तो। इस तरीके से क्रिएट करने के लिए अभी मैं इनको क्लोज कर देता हूँ पहले तो। इसके बाद मैं क्रिएट न्यू पर क्लिक करूँगा और यहाँ से एक पेज क्रिएट करूँगा। इसका नाम दे देते हैं हम Oil paint. इसमें मैं 2000 पिक्सल लूँगा, इसमें भी 2000 कर दूँगा, इसमें 300 कर दूँगा रेजोल्यूशन और ओके करता हूँ। मेरे पास एक नया पेज क्रिएट हो चुका है और मैं इस पर कोई भी इमेज एक ओपन करता हूँ। इमेज ओपन करने के लिए आप यहाँ से ड्रैग करके और फोटोशॉप पे अगर आप लेकर आते हैं इस तरह से तो ये ओपन हो जाएगा। इसके साथ ही जब ये ओपन होता है तो यहाँ से स्मार्ट ऑब्जेक्ट ऑलरेडी क्रिएट रहता है। अगर आपका स्मार्ट ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं होता है तो आप इसको स्मार्ट ऑब्जेक्ट में क्रिएट कर लीजिएगा। इसके बाद हम इसको इस कैनवास में फिक्स कर लेंगे और इस तरह से फिक्स कर लेने के बाद इस पे हम काम करना स्टार्ट करते हैं। इस फोटो में हम सबसे पहले इफेक्ट जो यूज करने वाले हैं वो है लिक्विफाई फिल्टर। लिक्विफाई फिल्टर को हम इस तरीके से ओपन करेंगे और इसके बाद इसको अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम आइस का जो एक्सप्रेशन है वो हम चेंज करेंगे। आइस को मैं जूम कर लेता हूँ, आइस पे जाऊँगा और यहाँ पे सभी को लिंक कर देंगे इस तरह से। लिंक करने के बाद ऊपर वाला जो है इसको मैं बड़ा करना है मुझे आइस को इसके, तो इस तरीके से मैंने बड़ा कर दिया है। इसको भी 70 के आसपास लेकर जाता हूँ, 50 के आसपास इसको रखता हूँ मैं। इसके बाद नीचे वाले को हमें कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है क्योंकि आइस के डायरेक्शन जो है इसको रोटेट करता है, मुझे रोटेट नहीं करना है इसलिए मैं इसको नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद हम नीचे आएंगे तो इसमें नोज़ का ऑप्शन हमें मिलेगा। नोज़ की जो हाइट है उसको कम ज़्यादा होता है यहाँ से, और ये वाला जो है नोज़ को बड़ा कर देगा। इस तरीके से इन दोनों को आप 100 रख सकते हैं। और इसकी स्माइल हम बढ़ा देते हैं इस तरह से, और इसको भी हम बढ़ाएंगे और देखते हैं। इसको भी मैंने 100 कर दिया है, ये वाला भी 100 कर दिया है, और इसके बाद नीचे वाला आ जाए, इसको भी हमने 100 रख दिया है और इसको भी इधर कर दिया है। और लोअर लिप को हम माइनस कर दिए हैं। इसके बाद फेशियल एक्सप्रेशन पे जाएंगे और इस पे जाने के बाद हम फेशियल एक्सप्रेशन को चेंज करेंगे। फॉरहेड को मैं नीचे की तरफ लेकर आ रहा हूँ, फेस को स्लिम कर रहा हूँ और इसके बाद इसको 15 के आसपास या 20 के आसपास रख लेता हूँ इसको मैं। अभी आप देख सकते हैं हमारा जो फेस है इस तरह से क्रिएट हो गया है। कुछ लग रहा है ना कार्टून जैसा, देख सकते हैं आप। तो इस तरह से हम ये क्रिएट करेंगे और क्रिएट करने के बाद अब इसमें हम दूसरे ऑप्शन पर चलते हैं। इसके बाद हम जाएंगे फिल्टर मेनू में और यहाँ पे स्टाइलाइज फिल्टर है, इसको हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें Oil paint मिल जाता है। अगर आपके पास Oil paint ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप अपने फोटोशॉप को अपग्रेड कर सकते हैं और आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। नए फोटोशॉप जो भी आ रहे हैं उनमें सभी में Oil paint अवेलेबल है। आप इसको 4, 5, 6 के आसपास एडजस्ट कर सकते हैं। आप अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग आप इसको देख सकते हैं कितने में आपका फ़ोटो परफेक्ट हो रहा है। और इस तरह से आप एक बार अप्लाई कर लेंगे। नंबर्स को आप देख सकते हैं, इसको मैंने माइनस कर दिया है। इस तरह से हो जाने के बाद ये जो लाइटिंग है इसको आप ऑफ कर देंगे। लाइटिंग आपको इनेबल नहीं रखना है। अगर आप लाइटिंग इनेबल रखते हैं तो ये आपके फ़ोटो पे एक लाइन दिखाएगा, इसलिए मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ। ये करने के बाद मैं इसको ओके कर देता हूँ और ये वाला इफेक्ट इसमें अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद हम अगला जो ऑप्शन इस पे जाएंगे, अगला ऑप्शन है इसमें फिल्टर गैलरी में हम जाएंगे। यहाँ से फिल्टर, इसके बाद फिल्टर गैलरी, इसमें हम जाएंगे। इसमें जाने के बाद यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे ये आर्टिस्टिक फिल्टर, पोस्टर एजेस पर क्लिक कर देंगे। और ये जो हमारा आर्टिस्टिक फिल्टर है इसमें हम इसको ब्लैक को कम करने वाले हैं। ब्लैक को कम करने के लिए हम इसको अभी बढ़ा देते हैं। इस तरह से इसको मैं पूरा बढ़ा दिया हूँ। ये वाला जो है इसको मैं 0 कर देता हूँ इस तरह से। अगर आप कोई नंबर रखेंगे तो आपके फेस में इस तरीके से ब्लैक डॉट आएंगे। अगर आप इसको जितना बढ़ाएंगे तो ब्लैक डॉट आते जाएंगे। तो इसको मैं पूरी तरह से कम कर देता हूँ। उसके बाद ये वाला जो ऑप्शन है इसको मैं, अगर आप रखना चाहते हैं तो इस तरीके से भी रख सकते हैं। मैं इस तरीके से नहीं रख रहा हूँ, मैं इसको पूरा 6 कर देता हूँ। इसको 10 कर दिया है मैंने, इसको 0 कर दिया है और इसको 6 कर दिया है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से हुआ है ये। तो ये फिल्टर अप्लाई कर देंगे हम, ओके कर देंगे। इसके बाद हम अगले ऑप्शन में जाएंगे जो कि है सरफेस ब्लर। फिल्टर में जाएंगे। फिल्टर में जाने के बाद यहाँ पास हम सरफेस ब्लर इसमें अप्लाई करेंगे। ब्लर के अंदर जाएंगे और सरफेस ब्लर पर क्लिक करेंगे।
और इसकी वैल्यू हम यहाँ पे 20 के आसपास रखेंगे। इस जगह पर 10 रख रहा हूँ। इसके बाद हम फिर से जाएंगे Oil paint में, फिल्टर में जाता हूँ, स्टाइलाइज पर Oil paint का सेम टू सेम अप्लाई कर दूंगा जो मैंने पिछले बार अप्लाई किया था। इसको मैं अप्लाई करता हूँ। फिल्टर में जाऊँगा और यहाँ पे मैं यूज़ करने वाला हूँ शार्पन। शार्पन में सबसे नीचे होता है अनशार्प मास्क, ये वाला मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ। 160 के आसपास रखता हूँ। इसके आगे वाला है उसको भी बढ़ा लेता हूँ मैं, और ये वाले को भी बढ़ा लेते हैं। इस तरह से अभी ये ऐसा था, इसको थोड़ी सी मैं कम कर देता हूँ। इसके बाद हम इसमें यूज करने वाले हैं स्मार्ट शार्पन, और इसको 150 रख के और इसको 0 कर दूंगा। और इसको 100 भी आप कर सकते हैं चाहें तो। और ये करने के बाद अब इसको 80 से 100 के आसपास रख सकते हैं और इसको अप्लाई कर देता हूँ। इस तरीके से पहले था, अब ये ऐसा हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारे इमेज में बहुत फ़र्क पड़ा है। ये पहले ऐसा था, अब ये ऐसा है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोटो पे क्रिएट कर सकते हैं एक कार्टून इफेक्ट। अब हम इसको अगर सेव रखें, इस तरीके से मैं इसको सेव कर लेता हूँ, कॉपी करूँगा और क्लोज, और ये वाला जो यहाँ पास ऑप्शन दिख रहा है इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा। स्मार्ट ऑब्जेक्ट में मेरा कन्वर्ट था, इसमें पेस्ट करूँगा। इस तरह से इस फेस की जगह मैं ये वाला फेस अप्लाई कर रहा हूँ इस तरह से। और अब आप देखेंगे कि जब मैं यहाँ से इसको मर्ज करके और क्लोज करूँगा, यस करता हूँ, और अभी देखेंगे कि जो हम ये वाले पे आएंगे तो वो उस फोटो में भी वैसे ही इफेक्ट आ गया है। अब इसमें क्योंकि ये वाला जो इफेक्ट है ये हमने लिक्विफाई जो इसके फेस को किया था ये इसमें परफेक्टली नहीं फिट हो रहा है, इसलिए हम इसके लिए चेंजेस कर सकते हैं। इसमें जाकर इसमें हम डबल क्लिक करेंगे और चेंजेस कर सकते हैं, और यहाँ से हम इसको ऑफ भी कर सकते हैं। डिसेबल कर देने के बाद जो लिक्विफाई मैंने अप्लाई किया था वो इसमें डिसेबल हो गया है, कार्टून इफेक्ट डिसेबल हो गया है, और इसमें जो Oil paint है वो अप्लाई है। इस तरीके से आप इसमें डबल क्लिक करके और कोई भी इमेज रिप्लेस कर सकते हैं। तो जैसे कि मेरे पास ये वाला इमेज है और इसमें मैं यहाँ पास स्मार्ट ऑब्जेक्ट में है मेरा इमेज, तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ और मेरे पास इस तरह से फ़ोटो ओपन हो जाएगा। तो मैं कोई भी इमेज इसके ऊपर अगर पेस्ट करता हूँ, इस तरीके से ड्रैग करके लाऊंगा और यहाँ पे रखूँगा, इस कैनवास में इसको फिट करूँगा, कंट्रोल शिफ्ट ई प्रेस करूँगा यानी मर्ज कर दूंगा, और इसके बाद कंट्रोल एस प्रेस कर दूंगा, तो मेरा फ़ोटो सेव हो जाएगा। और सेव होने के बाद जो मेरा ओरिजिनल फ़ोटो है, यहाँ पास आप अगर बगल वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका चेंजेस हो चुका है, आप देख सकते हैं। इस पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पास तो इसको डिसेबल भी कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये अप्लाई हो चुका है आपके इमेज पर। इसमें आप कोई भी इमेज रिप्लेस कर सकते हैं, इसको आप सेव करके रख सकते हैं बाद में भी यूज करने के लिए।
और आप इस तरह से बहुत सारे इमेजेस आप इस पर लगाकर और देख सकते हैं। इस तरह से आप इसका एक्शन भी डाउनलोड कर सकते हैं। एक्शन भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसको डाउनलोड करके और यहाँ पे आप लोड करके इस तरह से लोड में जाकर आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। जहाँ पे भी आप डाउनलोड करके रखे हैं वहाँ से आप इंस्टॉल करके और प्ले करेंगे यहाँ से, तो आपका इस तरह से इफेक्ट रेडी हो जाएगा। आपको इतना सारा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही मैं बताना चाहूँगा, अगर आप ये सब नहीं करना चाहते हैं तो आप एक काम और कर सकते हैं। एक वेबसाइट है यहाँ पे toonme.com और इसको जब आप सर्च करते हैं यहाँ पे आपको पहला वेबसाइट ही मिल जाता है। यहाँ पे प्लस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप यहाँ पर कोई इमेज इस तरह से ओपन करते हैं सेलेक्ट करके, आपके इमेज को अलग अलग तरीके से ये क्रिएट करके रख देगा, जिनको आप यूज कर सकते हैं। इस तरह से ये चेंज करके भी दे दिया है, आप देख सकते हैं। और इसको आप सिंपली इसी जगह से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे और ये आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से मैं इसको कट कर देता हूँ डाउनलोड होने के बाद, और ये डाउनलोड का ऑप्शन आपको दिखेगा। यहाँ पे आप जाएंगे और ये सेव हो जाने के बाद इसको आप ओपन कर देंगे और इस तरह से आप इसको क्रिएट कर पाएंगे। इसको आप रीयूज करके इसको आप फोटोशॉप में ओपन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ये इस फोटो को ओपन किया और ओपन करने के बाद इस तरह से ले आऊँगा और यहाँ पे आप इसके फेस को कट करके और दूसरे फ़ोटो में लगा सकते हैं। इनका फेस कट करके और आप दूसरे फ़ोटो में लगा सकते हैं। जैसे कि इस तरह से इमेज आप डाउनलोड कर लेंगे और इसके बाद आप इस तरह से इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। इसको आप डाउनलोड कर लेंगे और फेस चेंज करके इस तरीके से कार्टून बना सकते हैं। और इस तरीके से कार्टून बहुत ट्रेंडिंग में चल रहे हैं और इनको हम कार्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो इस तरह से कार्टून आप कैसे बनाएंगे आज आपने सीख लिया होगा और आप इस तरह का कार्ड बना पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम।